What is lens and difference between lens and mirror? बताओ लेंस क्या होता है, लेंस और मिरर में क्या डिफरेंस होता है ये बताओ बेटा। लेंस क्या होता है, लेंस और मिरर में क्या डिफरेंस होता है? देखो मिरर जो चीजें होती है, ध्यान देना बेटा, मिरर में आपका रिफ्लेक्शन होता है, है ना, बट लेंस में आपके रिफ्लेक्शन होता है। सबसे बड़ा जो अहम मुद्दा है वो यहाँ पर ये है कि लेंस और मिरर में डिफरेंस क्या होता है। तो लेंस जो एक्चुअल में होता है ये आपके रिफ्लेक्शन को शो करता है। जैसे सपोज दैट बेटा मैंने ये लेंस बनाया है ना, ये लेंस बनाया, अब इससे जो लाइट की रे जाएगी बेटा, ये तो हो गया आपका प्रिंसिपल एक्सिस है ना, इससे जो लाइट की रे जाएगी वो यहाँ के फोकस पर क्या होगी, आकर के मर्ज हो जाएगी। तो लेंस में हम लोग क्या देखते हैं, लेंस में हम लोग डाइवर्जन देखते हैं, लाइट का डाइवर्जन देखते हैं। लेंस जो होता है इसमें हम लोग क्या देखते हैं, लाइट का मेनली डाइवर्जन देखते हैं कि कितना डाइवर्ट हुई लाइट, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। बट जब हम लोग ये मिरर पढ़ते हैं तो मिरर में हम लोग रिफ्लेक्शन देखते हैं, है ना, कि रिफ्लेक्शन क्या होता है। अब हमारे जो बुक्स हैं इनमें हमें दो तरह के लेंस बताए गए हैं, मतलब बताए तो कई प्रकार के गए, बट दो जो है वो मेन बताए गए हैं, ठीक है। एक कौन सा लेंस बताया गया होगा आपको, कॉन्केव, और एक कौन सा बताया गया होगा, कॉन्वेक्स, यानी अवतल और उत्तल, दो प्रकार के लेंस हमको बताए गए होंगे, ठीक है। आ जाओ बेटा, एक लेंस होगा जो ऐसे होगा, कौन सा लेंस है ये, और ये, ठीक है। अब आपकी बुक में ना बहुत सारे इसके बारे में डेफिनेशंस लिखी है। डेफिनेशन का मतलब जैसे सबसे पहले ऑप्टिकल सेंटर समझने की कोशिश करना, व्हाट इज ऑप्टिकल सेंटर। जैसे सपोज है बेटा हमने दो लेंस मतलब दो मीडियम को चिपका दिया है, तो इसका जो बीच वाला सेंटर होता है ये that is called optical centre. इसे हम लोग क्या कहते हैं, ऑप्टिकल सेंटर कहते हैं। दोनों में बेटा ये जो बीच का पार्ट होता है इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल सेंटर बोलते हैं। और एक अच्छी बात ये बेटा, जो रिफ्रैक्शन होता है लेंस में, लेंस में जो रिफ्रैक्शन होता है वो इसी ऑप्टिकल सेंटर से ही होता है। मतलब जो भी लाइट बेंड होगी, जो भी लाइट मुड़ेगी, वो इसी ऑप्टिकल सेंटर से होकर के क्या होगी, मुड़ जाएगी, है ना। सीधे लाइन में जो चलती है वो इसी ऑप्टिकल सेंटर से होकर के बेंड होकर के जो है वो चलती रहती है। इसे हम लोग क्या कहते हैं कि जो लाइट का रिफ्लेक्शन होता है मोस्टली कहाँ से होता है, आपके ऑप्टिकल सेंटर से होता है, ठीक है। एक ये हो गया, एक होता है फोकस, प्रिंसिपल फोकस होता है। फोकस तो आपको पता ही है कि भाई आप, एक तो आपको पता ही है प्रिंसिपल फोकस किसे कहते हैं। भाई देखो फोकस का मतलब होता है कि लाइट की रे जहां पर बेंड होकर के पहुंच जाए उसे हम लोग क्या कहते हैं, फोकस कहते हैं। जैसे बेटा बात नहीं, ऐसे करेंगे, है ना, ऐसे। तो यहाँ पर अगर लाइट की रे बेंड होकर के पहुँच जा रही है तो ये क्या हो जाएगा, आपका फोकस वाला एरिया हो जाएगा। मतलब फोकस समझना है, ऑप्टिकल सेंटर समझना है और आपका ये प्रिंसिपल एक्सिस यानी मुख्य अक्ष ये समझना है। तीन चार चीज समझना है। बाकी जो भी फिगर बनता है बिल्कुल बिल्कुल मिरर की तरह होता है। जैसे हम लोगों ने दर्पण में सीखा था, अवतल दर्पण उत्तल दर्पण में जैसे इमेज का फॉर्मेशन देखा था, कैसे प्रतिबिंब बनता है, सेम टू सेम यहाँ पर ऐसे सारी चीजें होती हैं, उसमें कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं आता है, ठीक है। हाँ, अंतर बस एक आता है कि इनके नामकरण में, जैसे हिंदी में अगर हम लोग बोलेंगे कॉन्वेक्स मिरर, इंग्लिश में बोलेंगे कॉनकेव मिरर, ठीक है। मतलब हिंदी इंग्लिश में जैसे अवतल दर्पण उत्तल दर्पण यहाँ आता है, ये टर्म बस खाली आप लोग समझते रहना, ठीक है। और आगे चल करके मोस्ट मोस्ट प्रोबेबली ये समझना, जब आपका पेपर आएगा तो पेपर में अगर हिंदी वाले वर्जन में कोई गलती होगी तो उसमें लिखा रहेगा कि जो उसका इंग्लिश वर्जन है वही सही माना जाएगा। इसीलिए आप हमेशा ध्यान रखना, इंग्लिश वर्जन को ही पढ़ करके चलो, क्योंकि आपके पेपर में सामने ही लिखा रहेगा कि अगर मान लो आपके पेपर में कोई क्वेश्चन गलत है तो हिंदी वाले वर्जन में अगर गलत है कोई बात नहीं, अगर इंग्लिश वाले में सही है तो हम सही वाला इंग्लिश वाला ही मानेंगे। उसमें लिखा रहता है इंग्लिश वाले सर्वमान्य होगा, हिंदी वाला मान्य नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए आपको दोनों वर्जन पढ़ करके चलना है, हिंदी इंग्लिश, ताकि आपके पास कोई प्रॉब्लम ना हो और आगे जब आप लोग इसको करें तो आराम से कर सके, ठीक है। अब देखो इसमें आ, मतलब बताया हुआ है कि जैसे ये मान लो ऑप्टिकल सेंटर हो गया, ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, ऑप्टिकल सेंटर प्रिंसिपल एक्सिस बेटा। अच्छा, आपको पता है कोई लाइट की रे जाती है तो इसको बोलते हैं हम लोग इंसिडेंट रे, यानी आपतित किरण, है ना। उसके बाद यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो जाती है और उसके बाद यहाँ पर निकल आती है, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, इमरजेंट रे, यानी हिंदी में बोलते हैं निर्गत किरण, आपतित किरण और निर्गत किरण, है ना। इंग्लिश में बोलते हैं इमरजेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है, या इमरजेंट रे आप इसे बोल सकते हो। तो ये दो चार पाँच मुख्य बातें रहती हैं इसकी जो आपको जानना है, लेकिन आप लोगों ने जब मिरर पढ़ ही रखा है इसमें कोई बहुत ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं होने वाली हमारे दृष्टिकोण से, ठीक है। अब हम एक एक करके बनाते हैं थोड़ा दूर दूर और फिर आपको समझाते हैं कि जैसे हम लोगों ने मिरर में पढ़ा था सेम टू सेम, जैसे हम लोगों ने दर्पण में पढ़ा था सेम टू सेम इसका कार्यक्रम भी वही है जैसे हम लोगों ने दर्पण में पढ़ा था। जैसे आपको पता है कि अगर ये बताओ, ये है आपका कॉनकेव मिरर, है ना, अवतल की उत्तल, इसको आप लोग ध्यान देना, अवतल की उत्तल, है ना। देखो इसमें बताना, अगर कोई लाइट की रे, कोई प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के पैरेलल आती थी तो कहां पर इमर्ज हो जाती थी? आपके फोकस में इमर्ज हो जाती थी। होती थी नहीं होती थी? अरे बोलो बेटा, होती थी कि नहीं होती थी? होती थी ना, फोकस में इमर्ज ऐसे हो जाती थी, ठीक है। सेम टू सेम देखो, अगर हमारा ये लेंस है, है ना, हमारा क्या है, अगर ये लेंस है, ठीक है, अगर इसका ये प्रिंसिपल एक्सिस है, कोई लाइट की रे, कोई लाइट की रे यहां से निकल के ऐसे पहुंच जा रही है, या दो इसका इमेज बनेगा, दोनों बना के दिखा देता हूं। मान लो कोई लाइट की रे ऐसे आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस से, है ना, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है, तो ऑप्टिकल सेंटर से जो है वो रिफ्लेक्ट होकर के कहाँ पहुंच जाएगी? आपके फोकस पर पहुंच जाएगी। कहाँ पहुंच जाएगी आपके बेटा? फोकस पर पहुंच जाएगी। यानी अगर कोई रे आपके प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है तो वो इमर्ज होकर के कहाँ पहुंच जाती है? आपके फोकस पे पहुंच जाती है। क्या ये वाला फिनोमेना इसमें आ रहा है, नहीं आ रहा है? भाई जाहिर सी बात है, जैसे हम लोगों ने इस दर्पण में पढ़ा था, सेम टू सेम इसमें पढ़ रहे हैं, कोई अंतर नहीं। इस बात को ध्यान रखना आप, मतलब ये मत सोचना बहुत बड़ा है लेंस, कुछ नहीं, अंतर कुछ नहीं है, पढ़ाने का तरीका बस होता है। कोई कहता है नहीं ये टॉपिक अलग, ये टॉपिक अलग है, बताएं 90% टीचर्स पढ़ाना यहीं से स्टार्ट करते हैं क्योंकि ये समझ में बहुत अच्छे से आता है। तो स्टार्टिंग में होता नहीं जो डेमो क्लासेस, वो यहीं से शुरू होती हैं कि बच्चों को ना ये सामने दिखेगा, वो समझ में आ जाएगा। अगर वो बायोलॉजी पढ़ाएंगे तो आपको क्या समझा पाएंगे लाइफ प्रोसेस में, कुछ नहीं समझा पाएंगे, है ना। तो मोस्ट ऑफ द टीचर्स का ये फेवरेट होता है क्योंकि इसमें आपको सामने दिख रहा है। अच्छा बेटा, इसको जब हम उलट देते थे, आज उसको हम लोग उलटते पलटते हैं, है ना। सपोज दैट हम इसको उलट देते थे, उलटने का मतलब जैसे अगर कोई यहाँ पर हमने बल्ब लगा दिया बेटा, तो ये क्या होता था, ये आपके मिरर से टकरा करके और पैरेलल हो जाता था। याद है टॉर्च का मैंने एग्जांपल दिया था, सर्च लाइट के बारे में बताया था कि मान लो आप जेल में हो, जेल से आप भागने की कोशिश कर रहे हो, तो हम कौन सी लाइट लगा करके आपको पकड़ेंगे, तो हम सर्च लाइट लगा करके आपको पकड़ेंगे, ठीक है। यानी अगर कोई चीज़ फोकस पे होती थी, कोई भी लाइट की रे, तो ये मिरर से टकरा करके, मिरर से टकरा करके पैरेलल हो जाती थी। सेम चीज़ है, सेम इसमें भी ये देखो, अगर ये आपका लेंस है बेटा और यहाँ इस फोकस पर कोई बल्ब लगा है, यहाँ इस फोकस पर कोई बल्ब लगा है, तो ये फोकस से ऐसे जाएगा, ये लाइट रे ऐसे जाएगी, ये लाइट रे ऐसे जाएगी और ई लाइट रे ऐसे ऐसे, और ऑप्टिकल सेंटर से ये क्या हो जाएगी, एक दूसरे के पैरेलल हो जाएगी, या प्रिंसिपल एक्सिस से क्या हो जाएगी बेटा, पैरेलल हो जाएगी। ये देखो, ये दिस इज द फिनोमिना, जो इसमें होता था वही इसमें होगा।
कोई अंतर नहीं है, कोई डिफरेंस नहीं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। बस पढ़ने और पढ़ाने का तरीका होता है कि अवतल दर्पण में क्या होता है, उत्तल दर्पण में क्या होता है, ठीक है। ये कौन सा लेंस है ये बताओ, ये लेंस कौन सा है? कॉन्वेक्स कि कॉनकेव? कॉन्वेक्स है। ये कौन सा मिरर था आपका? कॉनकेव मिरर। ध्यान देना, ये ऐसे है केव की तरह है बेटा। और आपको याद है जब हम लोग वेक्स पढ़ रहे थे कॉन्वेक्स, तो बाहर निकला था ना, तो दोनों साइड में निकला हुआ है, तो क्या हो जाएगा ये आपका कॉन्वेक्स लेंस, बट ये कॉनकेव मिरर होता था, ठीक। ये बताओ यहां तक ये समझ में आई चीजें कि कोई गड़बड़ है यहां तक? ये बताओ, यहां तक ये बताओ, पल्ले पड़ा कुछ कि कैसे है, कैसे हुआ हमारा सिस्टम, कैसे हम आगे बढ़ गए, कैसे पीछे हो गए, क्या हम लोगों ने कैसे फिनोमेना किया, बताओ बिटिया, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत तो नहीं, यहां तक समझ में आ गया? तो एक मिरर हम लोगों ने, एक लेंस हम लोगों ने एक फिनोमेना देखा है कि ये कैसे होता है, है ना। अब हम लोग चले जाएंगे किस पर? कॉनकेव लेंस पर। ये तो हमारा कॉन्वेक्स है, अब हम लोग चले जा रहे हैं किस पर? कॉनकेव पर, ठीक है। आ जाओ, मिटा दो उसको, बनाना हो तो बना लो या मिटा दूं, मिल जाएगा तुम लोगों को, डोंट वरी, ठीक, ओके। अब हम लोग जो सेकेंड, अ, फिनोमेना पढ़ने वाले हैं वो किस मिरर का पढ़ेंगे हम लोग? वो हम लोग पढ़ेंगे कॉनकेव लेंस का पढ़ेंगे। देखो इससे पहले ये बताओ, हम लोगों ने ये मिरर पढ़ा, ये कौन सा मिरर था? कॉन्वेक्स। बेटा इसमें क्या होता है, इस दर्पण में क्या होता है, इस दर्पण में अगर कोई प्रकाश की किरण इसके समानांतर आती है, if any ray goes to parallel of the principal axis, तो पता है ये ऐसा लगता है कि ये फोकस पर आ रही है, बट एक्चुअल में क्या हो जाती है, ये डाइवर्ज हो जाती है, है ना। ऐसा अगर नीचे से भी अगर हम लोग पैरेलल देखें तो ये ऐसा लगता है कि मेरे यार की शादी है, लेकिन होती नहीं है, वो अलग चली जाती है, ठीक है। कौन? किरण, किरण मतलब लाइट की रे, आप लोग कुछ और मत समझ लेना, ठीक है। और फिर ये जो है ऐसे बेसिकली मर्ज हो जाएगी। इमेज थोड़ी बड़ी बनती तो आपको अच्छे समझ में आ जाता। सेम टू सेम इसमें यही फिनोमेना होगा बेटा, देखो ध्यान देना। जैसे ये आपका है लेंस, इसमें जो बेटा चेंजेस आते हैं वो हमेशा ऑप्टिकल सेंटर से आते हैं। कहां से आते हैं आपके? ऑप्टिकल सेंटर से आते हैं। यानी जो लाइट की रे आपके ऑप्टिकल सेंटर पर पड़ेगी, जो लाइट के रे ऑप्टिकल सेंटर पर पड़ेगी वो क्या करेगी, वो उसको रिफ्लेक्ट करने की कोशिश करेगी। जैसे आपके बुक में देखो बना होगा सेम टू सेम कि जैसे मान लो कोई लाइट की रे आ रही है, है ना, दोनों तरह से बना हुआ है।
जैसे मान लो एक लाइट की रे ऐसे आ रही है, ये है आपका प्रिंसिपल एक्सिस, ये लाइट की रे आ रही बेटा, है ना। अब एक्चुअल में होता क्या है, यहाँ से ये नीचे नहीं आएगी, ये ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएगी, और ये ऐसे इसको बैक साइड में बढ़ाओगे तो ये ऐसा महसूस होगा कि ऐसा महसूस होगा कि फोकस पर आ रही है, बट एक्चुअल में फोकस पर नहीं आती है, ठीक है। ओके, सेकंड बनाते हैं, ये सेकंड है बेटा, और ये भी ऐसे जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है, ठीक। और इसको अगर हम पीछे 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 बढ़ाते लेते जाएँ तो ये फोकस पे आपके मैच हो जाएगी, ठीक है। इसको हम पक्की लाइन बना दें, इसको भी हम लोग पक्की लाइन बना दे रहे हैं, ठीक। सेकंड देख लो, ऐसे ये ऐसे जाएगा, बट अगर हम इसको पीछे पीछे बढ़ाते जाएं तो ऐसे मिल जाएगा, फिर ऐसे और फिर ऐसे जाएगा, पीछे पीछे बढ़ाते जाएं तो ये ऐसे हो जाएगा। मतलब आप समझो कि इसमें जो काम इसमें होता था सेम काम इसमें हो रहा है, यानी लाइट को क्या कर रहा है, ये डाइवर्ज कर रहा है, ठीक है। कभी आपने इस एलईडी बल्ब का जो आगे वाला लगा इसको खोल के देखा है? कभी इसको ओपन करा है? घर पे जाना, बल्ब होगा ना, निकाल लेना, पटक देना, आगे वाला सिस्टम निकल आएगा। फिर आप देखोगे जो उससे रोशनी निकल रही है ना, वो इतनी ज़्यादा स्कैटर्ड नहीं होगी, है ना। वो एक छोटे से, मतलब आप ऐसा कह लो कि छोटे से एरिया को ये रोशन कर पाएगी। लेकिन जैसे आप ये लगाते हो रिफ्लेक्टर, हालांकि प्लास्टिक का रिफ्लेक्टर होता है, जैसे आप लगाते हो ये क्या करता है, इस पूरे कमरे को रोशन कर देता है, ठीक। सेम आपके घरों में जो टॉर्च होता है, टॉर्च में भी यूज़ होता है। टॉर्च ना विश्वास पड़े मेरे बात का तो टॉर्च ना जो दस पंद्रह रुपए वाले आते हैं, उनके आगे जो लगा होता है उसको आप घुमा घुमा के खोल लो, फिर उसके बल्ब जलाओ, वो फोकस ही नहीं कर पाएगा, है ना, वो फोकस नहीं कर पाएगा। फिर आप उसे लगा दोगे तो फोकस कर जाएगा, क्योंकि इससे पहले वाला जो हम लोगों ने लेंस पढ़ा था वो कहाँ फोकस कर रहा था, अपने आ, किस पे फोकस पे फोकस कर रहा था, यानी एक जगह पर आ जा रहा था। तो ये फिनोमेना हमारे लाइफ में यूज़ होता है, है ना। यानी जो हम लोग साइंस साइंसवा पढ़ते हैं इसको हम लोग प्रयोग करते हैं अपने लाइफ में। हाँ ये बात अलग है, समझ में आए ना आए हम लोगों को कि हम लोग इसका यूज़ कर रहे हैं। जैसे आपने देखा होगा दरवाजे के जो हैंडल होते हैं ना, वो जैसे सपोज दैट ये दरवाज़ा है, क्या आप लोगों ने कभी दरवाज़ा खोला है? ये मान लो दीवार से फिक्स है दरवाज़ा, है ना, छह के लिए लगा दे रहे हैं ताकि आप लोग उखाड़ ना पाओ, ठीक। हैंडल कहाँ लगा होता है दरवाजे को खोलने वाला? यहाँ लगा होता है कि यहाँ लगा होता है? यहाँ लगा होता है ना। यहाँ ही क्यों लगाते हैं, यहाँ क्यों नहीं लगा देते हैं?
यहाँ अच्छा यहाँ पकड़ के खींचोगे तो भी तो ओपन हो जाएगा, हो जाएगा ओपन, कोई दिक्कत नहीं है, खींचोगे ओपन हो जाएगा। लेकिन यहाँ क्यों लगाते हैं इस दरवाजे को? या नल की हैंडल बहुत लंबी क्यों करते हैं? देखा है नल की जो हैंडल होती है, सरकारी नल वाली हैंडल, ऐसा लगता है कि दो तीन घर के हैंडल ला करके उसे में जोड़ दिया है, है ना। उसकी जो हैंडल होती है बहुत लंबी कर देते हैं, छोटे हैंडल में अच्छे से पानी नहीं निकलता, ध्यान देना पता है। इसे क्या करते हैं, जितनी दूरी यहाँ से रहेगी आपको इसे खोलने में उतनी कम ताकत लगेगी, इस बात को ध्यान रखना। उतना आपके पास कम पावर लगेगा जितनी डिस्टेंस रहेगी। और नल का हैंडल जितना छोटा रहेगा उतनी प्रॉब्लम होगी आपको नल चलाने में, जितना बड़ा नल का हैंडल आपको उतनी आसानी होगी नल को चलाने में। ऐसे स्क्रू ड्राइवर, उसका जो मुठिया होता है उसको खूब मोटा कर देते हैं ताकि आप आराम से पकड़ के उसको क्या कर सको, खोल सको, है ना। टार्क एक चीज़ होती है, आप लोग आगे चल करके पढ़ोगे, है ना, तो जब उसको पढ़ोगे तो ये चीज़ वहाँ पर एलेवेंथ में पढ़ाई जाएगी, है ना। भगवान ने चाहा तो मैं ही पढ़ाऊंगा आप लोगों को, तब अच्छे से बताऊंगा ये सारे इसके यूजेस कहाँ पर हैं घर पे, है ना। और जो आप लोग घर पे यूज़ करते हो, चिमटा यूज़ करते हो, चिमटा रोटी पकड़ने वाला, है ना, वो भी एक सिंपल मशीन है। कैंची भी सिंपल मशीन है, प्लास, सरौता, ये सब सिंपल मशीन है, है ना। दिस इज सिंपल मशीन, इसमें आप पावर लगाते हो और ये काम करते हैं, ठीक है। सारे एग्जाम्पल हैं सिंपल मशीन के। तो हम लोग डेली रूटीन लाइफ में ना बहुत यूजेस करते हैं इन सारी चीज़ों के, ठीक। एक तो मैंने ये बता दिया, है ना। अच्छा एक और है, इसको मिटा दूं। देखो बच्चा, एक तो हमने ये बता दिया आपको, और एक ऐसा होता है कि मान लो ये है आपका लेंस, आपका लेंस, हमारा लेंस, जिसका लेंस कहना चाहो सबका लेंस है, है ना, ये लेंस है। ये है आपका प्रिंसिपल एक्सिस। अच्छा बताएं, बहुत से लोग मैंने देखा प्रिंसिपल एक्सिस पर ही ज़्यादा फोकस करते हैं, ऑप्टिकल सेंटर ही बताते रहते हैं, ऑप्टिकल सेंटर है। एक्चुअल में इसे मतलब इतना ज़्यादा डिफाइन नहीं करना है हमें, है ना, हमें बस ये समझना है कि ये है क्या एक्चुअल में, बस ये समझ के हमें अपना काम करना है। तो ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस बेटा। अब एक्चुअल में होता क्या है कि कोई लाइट की रे कहीं इनफाइनाइट से आ रही है ऐसे, कहीं इनफाइनाइट से ऐसे लाइट की रे आ रही है, है ना। ये देखो, अब आपको क्या लगता है कि इनफाइनाइट वाली रे क्या करेगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी, डाइवर्ज हो जाएगी, कन्वर्ज हो जाएगी, या क्या हो जाएगी, बताओ। देखो ध्यान देना, कोई अगर ऐसे आ रहा है तो वो ऐसे होकर के चला जाएगा, हालांकि ऐसा महसूस होगा कि फोकस पर आएगी ये, है ना। या मान लो कोई लाइट की रे ऐसे आ रही है यहाँ से, तो ये भी ऐसे सीधे सीधे निकल जाएगी, बट आपको महसूस होगा कि भैया यहाँ फोकस पर आकर के इमर्ज हो रही है। अगर कोई लाइट की रे ऐसे, सॉरी माफ करना, माफ करना बहनों भाइयों, माफ करना। अगर मान लो कोई लाइट की रे ऐसे आ रही है तो ये ऐसे सीधे सीधे निकल जाएगी, है ना, और ये ऐसे आ जाएगा। फिर मान लो कोई लाइट की रे ऐसे आ रही है तो ये सीधे सीधे निकल जाएगा और एक्चुअल में ये होता है, ठीक। तो एक तो फिनोमेना ये है कि अगर इस आपके, अ, लेंस में कोई लाइट की रे इनफाइनाइट से कैसी भी इधर उधर होकर के आती है तो वो प्रिंसिपल एक्सिस के क्या हो जाती है, पैरेलल हो जा रही है, ठीक है। आपको महसूस होगा कि फोकस पर आकर के मर्ज कर रही है, बट एक्चुअल में वो मर्ज नहीं होती है, है ना। तो दो चार पांच फिनोमेना इसके ऐसे होते हैं। अब इसी सब के जरिए हम लोग, अ, इमेज फॉर्मेशन देखेंगे कि कैसे कैसे इमेज फॉर्म किया है, कितने प्रकार के इमेज इसमें बनाए गए हैं, सारी चीज़ें हम लोग इन्हीं फिनोमेनास को यूज़ करके देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत हो तो बताओ बेटा, किसी को कुछ प्रॉब्लम, किसी को कुछ पूछना हो तो बताओ। वो देना, इसमें इमेज फॉर्मेशन नहीं है, ओपन कर दे बुक, ये ले लो तुम लोग, हम्म, इसमें बना होगा। एक तो एकदम इसका इतना पढ़ लिया है बेटा आपने, इतना पढ़, वही कह इतना पढ़ लिया है आपने कि एकदम कलरफुल हो गया बुक। इसको ना बेटा उससे फेविक्विक से चिपका लेना, फेविकोल से, नहीं तो ये निकल जाएगा, ठीक बेटा। देखो हम लोग देखेंगे, आ, इमेज फॉर्मेशन, है ना, image formation by convex lens, यानी कॉन्वेक्स लेंस से हम लोग इमेज कैसे बनाते हैं, ये इसका फॉर्मेशन हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे, ठीक है। यानी जो आपका कॉन्वेक्स लेंस है इससे इमेज का फॉर्मेशन कैसे होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग देखते हैं, ठीक, ओके। देखो सबसे पहले आपको, अ, एक चीज़ ध्यान देनी है बेटा कि मान लो ये आपका कॉन्वेक्स लेंस है, ठीक है। अब इसमें प्रिंसिपल एक्सिस बना दूं मैं, दिख रहा है ना बेटा। अब इसमें क्या करना है, आपको पता है अगर कोई भी रे ऑप्टिकल सेंटर से आती है तो ऑप्टिकल सेंटर से होकर के लौट जाएगी, यानी अगर यहाँ से कोई रे गुजरती है यहीं से लौट जाएगी। याद करो हम लोगों ने मिरर में पढ़ा था कि अगर कोई भी रे सी से होकर के आएगी तो सी से निकल जाएगी, यानी जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है, वक्रता केंद्र है, अगर उससे आती है तो उसी से क्या हो जाती है, वापस हो जाती है। Same to same optical centre से अगर जाएगी तो ऑप्टिकल सेंटर से होकर के वापस चली जाएगी, है ना। और अगर एफ वन से जाएगी बेटा, इधर एफ वन पड़ता है, अगर इस एफ वन से होकर के अगर इस F1 से होकर के जा रही है कहीं ना कहीं तो इस पर लड़ करके क्या हो जाएगी, उसके पैरेलल हो जाएगी, है ना। मान लो यहाँ F1 है तो अगर हम लोग इस F1 को ऐसे बनाएं ऐसे, अब यहाँ से लड़ करके क्या हो जाएगी बेटा, ये पैरेलल हो जाएगी, ठीक है। और उसके बाद जो सेकेंड वाली रे है वो आपके ऑप्टिकल सेंटर से होकर के सीधे जाएगी और उसको यहाँ पर काट देगी। और जहाँ पर बेटा काटेगी ये आपका F2 होगा, ये क्या होगा आपका F2, यानी यहाँ पर ये काट रही है आपका क्या है बेटा F2 है। यानी अब आप यहाँ पर देख सकते हो कोई चीज बेटा, ये रे आ रही है पैरेलल, पैरेलल का मतलब इनफाइनाइट से आ रही है कहीं से। तो आप बताओगे कि अगर कोई चीज इनफाइनाइट पे रखा है, अगर मान लो कोई ऑब्जेक्ट है वो इनफाइनाइट पे रखा है, तो उसका जो इमेज बनेगा वो आपके कॉन्केव लेंस में कहां पर बनेगा, टू एफ टू पर, अ, एफ टू पर बनेगा। कहां पर बनेगा, एफ टू पे बनेगा। और कैसा बन रहा है, ये उल्टा बन रहा है, उल्टा मतलब इन्वर्टेड, और उल्टा होगा तो रियल होगा, है ना, इन्वर्टेड है तो क्या है, रियल है। आई बात समझ में? तो, आ, आप लोग इसका इमेज फॉर्मेशन बिल्कुल बिल्कुल मिरर की तरह जैसे हम लोग बात करते थे, सेम टू सेम उसी की तरह इसकी भी बात करेंगे कि अगर ऐसे बन रहा है तो ऐसे है, ऐसे बन रहा है तो ऐसे है। आई बात समझ में? ठीक है। तो ये उल्टा बन रहा है और कहाँ पर बन रहा है आपके टू एफ टू, मतलब एफ टू पे बन रहा है। बेटा यहाँ तक किससे कोई दिक्कत हो तो बताओ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? और मैंने आपको एक इमेज इससे पहले बताई थी कि अगर मान लो ये आपका लेंस है और कोई रे अगर आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आ रही है बेटा, तो ये कहाँ पर आपके यहाँ पर जाकर के मर्ज हो जा रही है। ये उसी को फॉलो कर रहा है, सीधे आता तो F2 पे मर्ज होता, यहाँ पर आया तो इसके पैरेलल चला गया, है ना। तो ये इसका एक फिनोमिना ही है जो आप लोग समझ रहे हो। अगर इच्छा करे तो इसको मैं पूरा बना दूं ऐसे करके, तब आप समझोगे। हालांकि आप लोग समझ गए होगे, समझदार तो हो ही आप लोग काफी। ठीक, एक इमेज फॉर्मेशन ये हो गया। अब देखो इसमें पहले में लिखा हुआ है व्हेन ऑब्जेक्ट एट इनफाइनाइट। मैंने पहले बताया नहीं आपको कि कहाँ रखा है, लेकिन मैंने आपको इस लाइन से देखो, जब आप लाइन देख करके पहचानने लगोगे तभी आपको साइंस में मजा आएगा कि सर दो लाइन पैरेलल आ रही हैं, समानांतर आ रही हैं, इसका मतलब ये कहीं इनफाइनाइट पर मैच करेंगी। दो समानांतर चीजें एक दूसरे के जो समानांतर चलती हैं वो कहां पर मीट करती हैं, इनफाइनाइट। इसका मतलब ये जो ऑब्जेक्ट होगा ये कहां रखा होगा आपके इनफाइनाइट पर। इनफाइनाइट से अगर कोई रे आ रही है तो उसका जो इमेज बनेगा वो कहां बनेगा, F2 पर बनेगा, इरेक्टेड बनेगा, सॉरी इन्वर्टेड बनेगा, F2 पे बनेगा इन्वर्टेड, यानी F2 पे बन रहा है और उल्टा बन रहा है। ठीक, ये पहला फिनोमेना था जो मैंने आपको बताया इस लेंस में। देखो सेकंड आपको देखना है, सेकंड आपकी बुक में लिखा हुआ है when object is placed between twice of the focal length and infinite. मतलब, मतलब समझो, मैं इसको मिटा दूं फिर आपको मतलब समझाऊं, मतबल समझाऊं, मतबल।
अच्छा अब एक बात आप लोगों ने सुनी कि बिना वजह, ये बोलते हैं ना बिना वजह, क्या ये सही लिखा है या गलत लिखा है? बताओ, इसको बता दो तक ये बना लेते हैं। बचपन से कहते आओ, सर जी ये बिना वजह हमको मार रहे हैं। अलग अलग अब ठीक है, बिन वजह, अगर कोई कह रहा है बिन वजह, आप बताओ अब ठीक है, बेवजह है, बेवजह बिन वजह सब गलत है, सबके सब गलत है। पता है इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं बिल वजह या बिला वजह। ये होता है ये सही। बिल का मतलब होता है ना कोई काम हो, जिसे बिना किसी काम से ये हमको परेशान कर रहे हैं, बिल वजह या बिला वजह। ये बताया अरबी फारसी है, ये अरबी और फारसी है, बिल बिला, है ना। तो ये सब भी जानते रहो, पता नहीं हिंदी में काम आ जाए आप लोगों के कहीं पे, ठीक है। चलो ये हो गया। अब यहाँ पर ऐसे रखते हैं और उसके बाद यहाँ पे इसको ऐसे लेके जाते हैं। अब बेटा जब ऐसे लेके जाएँगे तो ये कहाँ पर मीट करेगा? ये F2 पर जाकर के ऐसे कूद पड़ेगा, है ना। जितनी दूरी यहाँ से इतनी, उतनी दूरी यहाँ से इतनी होनी चाहिए। F2 पे जाकर के मीट करेगा, ठीक बेटा। उसके बाद एक तो यहाँ से गया ये, और एक F सॉरी ऑप्टिकल सेंटर से जाएगा और इसी से वापस चला जाएगा। ऑप्टिकल सेंटर से गया और इसी से जो है वापस चला गया, ठीक। अब ये जो रे इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाओ, यहाँ जाकर के क्या कर देगा बेटा, काट देगा। और ये जो काटेगा ये ये तो मान लो क्या हो गया आपका F2 हो गया, और यहाँ पर हो जाएगा 2F2। जितनी दूरी यहाँ उतनी दूरी यहाँ पर, ये हो जाएगा आपका 2F2। और ये 2F2 के पहले कहीं मीट कर रहा है, इसका मतलब कह रहा है कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट कहाँ रखा जाए, 2F2 के दूर रखा जाए या इनफाइनाइट और 2F2 के बीच में रखा जाए, तो उसका जो इमेज फॉर्मेशन होगा, जो उसका प्रतिबिंब बनेगा, वो कहाँ बनेगा, F2 या 2F2 के कहाँ पर बनेगा बेटा, बीच में बनेगा, ठीक है। एक इससे पहले था, अगर कोई वस्तु इनफाइनाइट पे रखी हो, इनफाइनाइट मतलब अनंत पे रखी हो, तो उसका जो इमेज, जो उसका प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ पर बनेगा, आपके F2 पे बनेगा, ठीक। अब ये क्या कह रहा है, अगर कोई वस्तु टू एफ़ वन और इनफाइनाइट के बीच में है तो जो इसका इमेज फॉर्मेशन होगा कहाँ पर होगा आपके F2 और टू एफ़ टू के बिल्कुल बीचों बीच में होगा। आई बात समझ बेटा? कोई दिक्कत तो नहीं? बताएँ। हम लोग के स्कूल में इसका प्रैक्टिकल कराया जाता था। और मेरे ख्याल में कुछ नहीं तो 10 से 15 बार करके हम लोग प्रैक्टिकल गलत कर देते थे। फिर हम लोग के सर बताते थे, देखो इसको ऐसे मीट करो मतलब निडल देते थे, सुई और कील विल, उस पर ऐसे करके उसको हम लोगों को मैच करना रहता था। फिर भी समझ नहीं पाते थे क्या है ये, क्योंकि कोई कभी ऐसे बताता ही नहीं था कि कैसे पढ़ो। बस वो आते थे, पढ़ा देते थे, बता सम, लिख देते थे, इमेज बना देते चले जाते थे। ये पता ही नहीं चलता था यार एक चीज से दो बार रे क्यों निकलती है। आप लोगों को पता है कि एक ऑब्जेक्ट से दो रे क्यों निकलती है, तीन क्यों नहीं निकलती है? बताया था? क्या बताया था? भूल गए? देखो एक वस्तु से ना हमेशा दो रे इसलिए निकल, हाँ क्योंकि हम लोग टू डी इमेज ही देख पाते हैं, थ्री डी इमेज नहीं देख पाते, इसलिए दो ही दो ही रे निकलती है। थ्री डी में देखते तो तीन निकलती, फोर डी में देखते तो चार निकलती, है ना। जबकि थ्री डायमेंशन हमारे पास है, उससे ज़्यादा तो हो नहीं सकते, लेकिन हम लोग टेन डी तक जा सकते हैं। टेन डी मतलब दिशाएं दस होती हैं, दिशाएं दस होती हैं, और वास्तविकता में देखा जाए रियल वाली तो सिर्फ दो दिशाएं होती हैं, एक उत्तर और एक दक्षिण, बस। तीसरे कोई दिशा एग्जिस्ट नहीं करती है, है ना। पूरा पश्चिम तो उत्तर दक्षिण की वजह से बन गए, अदरवाइज दोनों ना होते। ठीक, मेन दो दिशा होती है, और अगर हम लोग ऐसे छोटे छुटको भैया मोटको भैया के बारे में बात करें तो दस दिशाएं होती हैं, है ना। जब आप लोग कुछ पढ़ते हो भगवान का मतलब चालीसा वालीसा, उसमें आता है कि दसों दिशाओं में हमारी सुरक्षा करें भगवान। ठीक, दस दिशाएं होती हैं हमारे पास, अगर काउंट करें तो। अब काउंट ना कराने लगना दिशाएं कितनी होती हैं सर। ठीक, ये हो गया। अब हम लोग कहाँ रखेंगे बच्चा? अब हम लोग रखेंगे टू एफ वन पर रखेंगे। अब अगला जो इमेज हमारा है वो हम कहाँ रखेंगे? टू एफ वन पर रखेंगे। देखो जैसे ये मान लो, ये दिख रहा है, हल्का तो नहीं चल रहा है ये, ठीक है, ये हो गया। अब हम लोग रख रहे हैं कहाँ पर, ये मान लो एफ वन है और यहाँ पर क्या है बेटा आपका एफ टू है, है ना, सॉरी टू एफ वन है, टू एफ वन। तो अब इमेज का फॉर्मेशन करने के लिए इसको यहाँ पर हम लोग रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से आपको पता है दो रे निकलेगी, एक तो ऐसे निकलेगी, है ना, जो कहाँ से होकर के जाएगी, एफ टू से होकर के जाएगी, जितनी दूरी इधर उतनी दूरी इधर, यानी ये एफ टू से होकर के जाएगी, ठीक है। एफ टू से होकर के उसको हम लोग गुजार देते हैं, ये लो गुजर गई है तो ये गुजर गई। सेकेंड वाला जो है वो ऑप्टिकल आप लोग बेटा स्केल से बनाना, क्योंकि आपके पास ये पावर नहीं होगी कि आप उंगली से मिटा सको। मेरे पास ये पावर है अभी, है ना? ऑप्टिकल सेंटर से होकर जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर से होकर निकल जाएगी। ठीक, इसको और बढ़ाएं, जितनी दूरी यहाँ से वहाँ उतनी दूरी यहाँ से यहाँ, यानी ये हो जाएगा आपका टू एफ टू। तो इमेज का जो फॉर्मेशन होगा वो कहाँ पर हो रहा है आपके टू एफ टू पर। यानी अगर कोई वस्तु टू एफ वन पर रखी है तो जो उसका इमेज का फॉर्मेशन होगा वो कहाँ पर होगा आपके जाकर के टू एफ टू पर होगा। ठीक, और ये सारी जो इमेजेस बन रहे हैं बेटा सब रियल बन रहा है, देख रहे हो ना, सबके सब उल्टे बन रहे हैं, और उल्टे लोग हमेशा क्या होते हैं, रियल होते हैं, है ना। जो उल्टा बोलते हैं या जो उल्टे रास्ते से चलते हैं वो सब रियल होते हैं। पता है आप जब एकदम सीधे बन करके चलोगे ना, एक रास्ते का पत्थर भी आपके पैर पे टकरा जाएगा आकर के। और अगर तुम थोड़ा सा भी टेढ़े हो गए ना कि कहीं पत्थर देखा मार दिया उड़ गया, वो पत्थर भी तुमको देखेगा कि भैया साइड में हो जाओ, अगर इसके पैर के नीचे कहीं आ गए तो ये मार देगा मुझे, उड़ जाएंगे, है ना। वो पहले का जमाना था कि कोई एक गाल पे अगर मारे तो दूसरा गाल आप आगे कर दो। अब अगर ऐसे करने लगे ना तो दोनों गाल लाल होकर के घर जाओगे, है ना। तो उल्टा है इसलिए रियल है। आप भी उल्टे बनो। उल्टे बनने का मतलब जहां तक आपका नुकसान ना हो वहीं तक आप दूसरों की मदद करो, जहां आपका नुकसान होने लगे वहां से कल्टी ले लो, निकल लो तुरंत। अपना नुकसान करके कभी किसी की हेल्प नहीं करना, कभी अपना टाइम वेस्ट मत करना किसी भी ऐसे चीज़ के साथ जिसमें आपका कोई बेनिफिट ना हो रहा हो, है ना। चाहे रिश्तेदार ही क्यों ना हो, रिश्तेदार तुमको क्यों याद करेंगे, बस सिर्फ एक काम के लिए। तो सालनी जान के हंस रही चुपचाप से, कई बार याद करे करा जा चुका है इसको। बेटा बड़े बड़े बर्तन हैं, आ जाओ, माजना माजेगा कौन, इसलिए खाली रिश्तेदार आपको याद करते हैं, है ना। जिस दिन उनके काम आना बंद कर दिए उस दिन कहेंगे अरे कोई बात नहीं बिटिया, शादी के एक दिन पहले आ जाओ चाहे एक दिन बाद आ जाओ, कोई बात नहीं, है ना। ये समझना हमारी बातों को, ठीक है। आई बात समझ में? तो ये चीज़ आपको समझनी है कि कहाँ बनेगा, टू एफ टू बनेगा। ओके चलो नेक्स्ट बेटा, अब यहाँ और इसके बीच में होगा, सेकेंड इमेज है जो, ये दोनों के बीच में होगा। आज ही खत्म हो जाएगा टॉपिक, मुझे ऐसा महसूस हो रहा है, अंदर से आवाज आ रही है मेरे। एक मिनट रुको, ठीक, और ढीला चल रहा है ये। देखो अब हम लोग जो अगला मतलब देखने जा रहे हैं वो देखने जा रहे हैं कि जो इमेज हमारी, सॉरी जो वस्तु रखी है वो F1 और 2F1 के बिल्कुल बीचों बीच में रखी है, तो उसका इमेज कहाँ बनेगा। अच्छा याद है आप लोगों को जब हम लोग मिरर पढ़ रहे थे तो कोई एक ऐसी पोजीशन थी कॉन्केव मिरर में कि जहां पर ऑब्जेक्ट रखा था उसका इमेज वहीं पर बनता था।
कोई एक ऐसी कंडीशन थी कि जहाँ पर वो ऑब्जेक्ट रखा था उसका इमेज वहीं पे बनता था, उल्टा बनता था और इक्वल टू द ऑब्जेक्ट बनता था।
Center of curvature.
हाँ, सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी सी पर ऐसी जगह थी जहाँ पर बनता था, ठीक। सेंटर ऑफ कर्वेचर पर रखते थे तो उल्टा ही बनता था, है ना, ठीक। चलो अपनी कॉपीज में से निकाल लो, ठीक बेटा। तो अब हम लोग ये देखने वाले हैं कि जो हमारा नेक्स्ट इमेज फॉर्मेशन था, है ना, ये, ये है बेटा आपका ऑप्टिकल सेंटर, है ना। और अब जो, अ, रिफ्रैक्शन होगा बेसिकली उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पर इसे मान लो एफ वन है, यहाँ पर है टू एफ वन, है ना। अब जो हमारा इमेज रखा रहेगा वो यहाँ पे रखा रहेगा। अब एक बात बताओ बेटा, अगर ये यहाँ से जाएगा तो कहाँ से होकर के गुजरेगा? ये आपके एफ टू से होकर के गुजर जाएगा ना, यानी ये एफ टू से होकर के ऐसे चला जाएगा। कहाँ से होकर चला जाएगा? आपके एफ टू से होकर के चला जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब अगला क्या होता है, अगर ये ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाएगा तो ऑप्टिकल सेंटर से होकर के निकल जाएगा, यानी ऑप्टिकल सेंटर से जा रहा है तो ऑप्टिकल सेंटर से ही निकल जाएगा, है ना। और ये जाकर के आगे कहीं मीट करेगा। एक मिनट रुको, इसको मीट नहीं करा पाए हम, ये थोड़ा सा नीचे चला गया यहाँ से, है ना। एक मिनट, ये पूरा इधर का फिर से बनाना ही पड़ेगा मुझे लग रहा है, है ना। अगर ये यहाँ से जा रहा है तो ये एफ टू से होकर के जाएगा, ठीक। और अगर ये ऑप्टिकल सेंटर से होकर जा रहा है तो ये ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाएगा और यहाँ पर मीट करेगा, है ना। ये थोड़ा सा आगे बढ़ाएँगे, यहाँ पर मीट करेगा। यानी अब देखो ये है आपका बेटा एफ टू, है ना, और इसका जो इमेज फॉर्मेशन हो रहा है टू एफ टू के भी कहीं पार हो रहा है। जितनी दूरी यहाँ पर है उतनी दूरी यहाँ पर लेंगे, यानी ये टू एफ टू है और इसका जो इमेज फॉर्मेशन हो रहा है थोड़ा सा और आगे यहाँ पर हो रहा है, है ना। इसका मतलब अगर कोई भी ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखा है, तो उसका जो इमेज बनेगा far away from the two F two बनेगा, यानी टू एफ टू के पार जाकर के बन जाएगा, ठीक। तो कितनी कंडीशन मैंने आपको बता दी, तीन चार कंडीशन बता दी, दो कंडीशन में और बाकी है, दोनों कंडीशन बता दूँ फटाफट से, दो मिनट लगेगा दो कंडीशन में, ठीक है, ओके।
देखो एक कंडीशन तो बेटा ये है कि अगर कोई भी ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, आपके F1 पे रखा है, F1 पे रखा है, जैसे भाई F1 पे रखा है ये, तो आपको पता है सबसे पहले क्या होगा, ये रिफ्लेक्ट होकर के आपके कहाँ पर जाएगा, टू एफ वन पर जाएगा, अरे एफ टू पे जाएगा, कहाँ पे जाएगा, एफ टू पे जाएगा, एक ये। और तीसरी कंडीशन क्या होता है, और ये जो ऑप्टिकल सेंटर इससे होकर के जाएगा। अब ये देखो दोनों पैरेलल हो जा रहे हैं, दोनों पैरेलल हो जा रहे हैं, तो ये कहाँ मीट करेंगे बेटा, इनफाइनाइट, यानी जो इसका इमेज बनेगा कहाँ पर बनेगा, इनफाइनाइट। कोई भी चीज़ अगर आप फोकस पे रखते हो एफ वन पर, तो जो उसका इमेज बनेगा आपके कहाँ पर बनेगा, वो इनफाइनाइट पे बनेगा। अब आप इनफाइनाइट जहाँ हो वहाँ जा करके आप खोज सकते हो भाई, और क्या। ठीक, जैसे आपकी फ्रेंड आपसे कहे कि बाजार चलना है, हाँ चलेंगे, कब, इनफाइनाइट टाइम बाद। जब इनफाइनाइट टाइम पूरा हो जाएगा तब आप उसके साथ मार्केट चले जाना, है ना। तो लोगों को ऐसे बेवकूफ़ बनाया जाता है, लोगों मतलब अपने फ्रेंड्स को ऐसे बेवकूफ़ बनाओ जो जो आपका टाइम थोड़ा सा ख़राब करे, उनकी बात मैं कर रहा हूँ। एक कंडीशन और बची है, मैं उसको बढ़ा दूँ। बेटा ये कपड़ा लगभग लगभग सारा ख़त्म हो गया है, है ना बिटिया? बिटिया जान के किसको कह रहे हैं, ठीक है। अब एक कंडीशन बचा है कि अगर जो बेसिकली कोई ऑब्जेक्ट है वो रखा गया है F1 और आपके ऑप्टिकल सेंटर के बीचों बीच में, है ना, यहाँ पे, तो भाई चीज़ें तो हमें वही करनी है, यहाँ जाएँगे और हम कहाँ से गुजर जाएँगे, F2 से होकर के गुजर जाएँगे। ओए गुजर जा, ये गुजर गया है ना, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा गुजरा लेकिन गुजर गया ये, ये तो ये हो गया, ठीक। अच्छा सेकंड क्या होता है, वो ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाएँगे और ऑप्टिकल सेंटर से होकर क्या हो जाएगा, वो निकल जाएगा, ठीक है। इसको मैं थोड़ा सीधा बनाने की कोशिश कर दूं, पता नहीं बनेगा नहीं बनेगा, बन जा, बन गया समझ लो, आप लोग समझ लेना बन गया, है ना, ठीक है, ओके। अब देखना ये ऑप्टिकल सेंटर से होकर के जाएगा और देख रहे हो एक ईर घाट जा रहा है तो एक बीर घाट जा रहा है, मतलब दोनों दूर जा रहे हैं। तो जब दोनों दूर जा रहे हैं तो आपस में मैच करेंगे नहीं, लेकिन हाँ एक कंडीशन है, इसको पीछे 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 बढ़ाओ और इसको भी कहाँ बढ़ाओ, पीछे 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 बढ़ाओ। दोनों को पीछे बढ़ा करके अगर आप सीधे सीधे ले जाओगे तो ये लगभग आपके टू एफ टू के पार बन जाते हैं, है ना। मैं बहुत ऊपर ले गया, इसको थोड़ा सा ऐसे, थोड़ा सा ऐसे, यानी यहाँ पर ये इमेज जो है वो बन जाएगी। इमेज फॉर्मेशन कहाँ पर होगा आपके, ये मान लो टू एफ वन है तो यहाँ पर आपके इमेज फॉर्मेशन नहीं हो जाएगा। ठीक, ये छः सात कंडीशन थी जो मैंने आपको बता दी। एक लेंस का ये था, सेकंड लेंस में कम है, ये लेंस जो होता है हमेशा इसमें ज़्यादा होता है, है ना, सेकंड वाले लेंस में कम होगी, समझने में भी आसान रहेगा आपको, पढ़ के भी मज़ा आएगा। ठीक है, उम्मीद है कल परसों तक ये चैप्टर जो है वो फिनिश कर देंगे हम लोग, है ना, कल या परसों तक उम्मीद है चैप्टर खत्म कर दिया जाएगा, फिर नेक्स्ट चैप्टर में लोग पढ़ेंगे। ठीक है, फिर।